So good evening everyone, welcome to Edu4tech. तो आज अपन लोग रेलवे के क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। और काफ़ी चीज़ें रेलवे की आपके आज के सेशन से ही कवर हो जाएंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो बनते नहीं हैं यहाँ से, आपको भी मालूम है, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, थोड़ा सा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, स्टार्ट कर दीजिए। तो ये तो सभी को आता होगा, जीएस का भी क्वेश्चन है, ठीक है। First train was run in India in April 1853। तो ठीक है, यहाँ से भी मालूम चलता है कब चलती थी, अप्रैल 1853 में चली थी। कहाँ से? बॉम्बे एंड थाने। हम्म। इसमें कुछ फर्दर डिटेल भी दी हुई है। On 16 April 1853 the first passenger train, याद रखिएगा we are talking about first passenger train run between Bombay, Bori Bunder and Thane, covering a distance of 34 kilometre. It was operated by 3 locomotives, ठीक है, Sahib, Sultan and Sindh, and had 13 carriages, ठीक है, 13 डब्बे थे और 3 इसमें इंजन थे, उन तीनों के नाम भी है triple S, Sahib, Sultan, Sindh. Distance 34 kilometre थी। तो कभी-कभी हो सकता है कि किसी और चीज़ पर और क्वेश्चन बन जाए, कौन बनेगा करोड़पति टाइप, वहाँ पर ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। <laughs> ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नहीं सब अच्छा, इन वर्ल्ड 1825 डेलिंगटन टू आगे, which of the following is not a major cause of creep in rails, ठीक है। तो जैसे जैसे ट्रेन्स का मूवमेंट होता है रेल्स पर, ठीक है, हम्म, वैसे वैसे ट्रेन का जो रेल्स होती है उनका डिफॉर्मेशन होता जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं creep. It is due to stopping of train, traffic intensity, acceleration, deceleration of train, ठीक है। तो इन तीनों की वजह से होता है, किसकी वजह से नहीं होता है? एक्सेसिव रेन, ठीक है, इससे कोई मतलब नहीं है इसका, तो यही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next question, the main function of sleeper is, sleeper का मेन फंक्शन क्या होता है? What is the main function of sleeper? To support rails, to hold rails at correct gauge, to distribute load from the rails to the ballast, all of this. The answer is all of this, ठीक है।
तो आपके स्लीपर के फंक्शन है to hold the rail to correct gauge. Gauge क्या होता है? रेल्स के बीच की डिस्टेंस गेज होती है। तो रेल्स क्योंकि वेलास से बंधी हुई होती हैं तो अपनी जगह पर रहेंगी। To hold the rails in proper level और ट्रांसवर्स टिल, ठीक है, to distribute the load from rails to index area of ballast under line. Sleeper also add to the longitudinal and lateral stability, maintain track geometry. सारे के सारे फंक्शंस होते हैं आपके स्लीपर्स के। अगला सवाल, gauge of a railway track is the measure of, UPPSC AE में आया हुआ है इधर दोबारा से, gauge of railway track is defined as, ठीक है, गेज ऑफ रेलवे ट्रैक को आप कैसे डिफाइन करते हो? ठीक है, तो आंसर क्या होगा? B, the distance between the inner faces of the rail heads. ठीक है, तो जैसे आपके पास यही रेल्स हैं तो इनके जो इनर फेसेस के बीच की डिस्टेंस होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? गेज बोलते हैं, गेज बोलते हैं। ब्रॉड गेज के लिए इसकी डिस्टेंस कितनी होती है? 1.676 मीटर या सोलह सौ छिहत्तर एम एम। मीटर गेज के लिए 1, नैरो गेज के लिए 0.762। अगला सवाल, रनिंग फेस 16 एम एम बिलो, बिल्कुल सही बात। Name the organisation which is the research and development wing of Indian Railways, RDSO. तो यूपी के लिए एक प्राउड की बात है कि इकलौता इंस्टीट्यूट है रेलवे का जो यूपी में है और कहाँ है? लखनऊ में है, लखनऊ में है, है ना। अगला सवाल, the standard gauge width for broad gauge. Broad gauge के लिए स्टैंडर्ड गेज विड्थ क्या है? अभी बताया था सोलह सौ छिहत्तर एम एम यानी कि 1.676 मीटर। ठीक है, अगला सवाल, which one of the following types of steel is used in the manufacturing of metro and monorail rails? ठीक है, तो केवल मेट्रो या मोनो रेल्स ही नहीं, रेल्स में मैग्नीज स्टील ही यूज़ की जाती है। माइल्ड स्टील की स्ट्रेंथ कम होगी इसलिए यूज़ नहीं करेंगे। कास्ट स्टील, बेसेमर स्टील ये क्या होते हैं, ब्रिटल होते हैं, इसलिए यूज़ नहीं करेंगे। तो स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए क्या होता है, हम लोग कार्बन बढ़ाते हैं तो स्ट्रेंथ तो बढ़ती है, but at the same time आप जानते हैं ब्रिटलनेस भी बढ़ती है। तो इस दिक्कत को दूर करने के लिए मैग्नीज का यूज़ किया जाता है, इसलिए इसको हम लोग बोल देते हैं मैग्नीज स्टील। अगला सवाल, which of the following is not a major cause of buckling of rail tracks? Rail tracks की बकलिंग क्या होती है? बकलिंग आप लोग जानते हैं, जब रेल की जो पटरियां हैं वो टेम्परेचर की वजह से बाहर की ओर बेंड हो जाती हैं, दैट इज कॉल्ड बकलिंग। ठीक है, इस तरह से है। ठीक है, आप पी डब्ल्यू आई हैं, पी वे इंस्पेक्टर हैं आप, या एस एस सी हैं, पी वे के इंचार्ज हैं, और अगर ट्रैक में बकलिंग हो गई तो ये बहुत मतलब बड़ी केयरलेसनेस है एक तरीके की, इसको कंट्रोल करना प्राइमरी वर्क है। तो कि इसकी वजह से ब्रॉड, अ, गेज डिस्टेंस बढ़ जाती है और डीरेलमेंट का खतरा सबसे ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, तो मिसिंग फास्टनिंग्स, टेम्परेचर का तो आपका कंट्रोल नहीं है, लेकिन बाकी सारी चीज़ों का आप ध्यान रख सकते हो। ठीक है, installation beyond specified rail temperature range, water logging, तो वाटर लॉगिंग का कोई मतलब नहीं है। Excessive creep, jam joints and sunken welded tracks, no frequent lubrication of S E Js, ठीक है, स्विच जॉइंट्स वगैरह जो होते हैं, तो वाटर लॉगिंग। अगला सवाल, the main function of a fish plate is, सब कराएँगे बालक, सीपीएम पर सारे सब्जेक्ट्स का नंबर आएगा सब कर। कल हम लोग सर्वे करेंगे, ठीक है, कल हम लोग सर्वे करेंगे। The main function of a fish plate is to allow rail to expand and contract freely, to join the two rails together, to join rails with the sleeper, none of the above. तो इसका जो मेन फंक्शन होता है होता है to join the two rails together. हाँ, हालाँकि ये रेल के लिए एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन में भी हेल्प करेगा, तो ऑप्शन नंबर ए भी है, लेकिन जो मेन फंक्शन है आर जे थर्टीन बेटा, इसकी मैराथन ऑलरेडी है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की एक कंप्लीट मैराथन है, आप देखिएगा, ठीक है, उसमें आपका सीपीएम पार्ट करवा रखा है विद क्वेश्चंस, वो मैराथन देख लो, फिर कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एजू फॉर टेक पर है मैराथन, आप देख सकते हैं। अगला सवाल, next question, the bottom width of a foot in flat footed rail, flat footed ठीक है, तो ये जो रेल होती है आपकी फ्लैट फुटेड होती है। हाँ दिलीप सब हो जाएगा, चिंता मत कीजिए। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, डी 136 एम एम होता है। अदर डायमेंशंस ये देख सकते हैं आप लोग, अदर डायमेंशंस ये देख सकते हैं। ठीक है, बॉटम विड्थ हो गई 13.65 सेंटीमीटर यानी कि 1365 एम एम। ये हो जाता है आपके पास 14.29 centimetre, this is 6.67 centimetre, it is 4.37 centimetre, it is 1.39 centimetre. एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा कहीं से भी, किसी भी स्टैंडर्ड बुक से या जो मैंने बताया आपको रिसोर्सेज। ठीक है, तो अदर डायमेंशंस अगर ये पूछा है तो टोटल हाइट भी पूछी हो सकती है, फ्लेंज की विड्थ भी पूछ सकता है, फ्लेंज की थिकनेस भी पूछ सकता है, वेब की थिकनेस, कुछ भी पूछ सकता है। ठीक है, कुछ भी पूछ सकता है। तो अगर डेटा कहीं पर दिया उसे क्रॉस वेरीफाई करने में कोई हर्ज नहीं है, आप कर सकते हैं। ठीक है, अदरवाइज ये तो है ही। Next question, the chairs used in railways. तो अदर देन फ्लैट फुटेड जो आपकी रेल्स होती हैं जैसे बुल हेडेड, उनको स्लीपर पर प्रॉपर पोजीशन पर रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, चेयर्स यूज़ करते हैं। फ्लैट फुटेड तो डायरेक्टली स्लीपर्स पर रख दिए जाते हैं, उनको स्लीपर्स पर with the help of chairs. ठीक है, तो ये बनी होती है कास्ट आयरन की। कुश शर्मा जी क्वेश्चंस भी होंगे बेटा, क्योंकि ये रिपीटेटिव है ना, ये, ये सेशन तो आपका चलता ही रहेगा। अभी एक राउंड कंप्लीट हो जाएगा, फिर सेकंड राउंड आएगा, फिर थर्ड राउंड आएगा, तो इस तरह से क्वेश्चंस होते रहेंगे, है ना, बार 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 चीज़ें रिपीट होती रहेंगी, क्वेश्चंस होते रहेंगे। अब अगली बार रेलवे आए, रेलवे कराएँगे पंद्रह दिन बाद, पंद्रह बीस दिन बाद, तो फिर उसमें और क्वेश्चंस आएँगे, उसका अगला सेशन होगा उसमें और क्वेश्चन आएगा। बट आपका काम यह है कि ये जो मैं पीडीएफ फाइल दे रहा हूँ इनको बीच बीच में रिवाइज करते रहिएगा, ये बहुत ज़रूरी है। याद रखिएगा जो भी आपको पीडीएफ फाइल्स मिल रही हैं, ये क्वेश्चन कर रहे हैं, आप इनको बीच बीच में अपने आप भी रिवाइज करते रहें। बिल्कुल भी ये ना सोचें कि ये तो आसान चीज़ है, ये तो हमें आती है। आसान है तब भी उसको बीच बीच में रिवाइज करते रहिए, ठीक है। Next, the weight of the rails for broad gauge railway track in kilogram per metre, kilogram per metre, ठीक है। तो ब्रॉड गेज के लिए कितना होता है ये? तो जो रेल्स होती हैं उनको हम लोग वेट पर मीटर लेंथ के अकॉर्डिंगली क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं जैसे ब्रॉड गेज में आपके पास 55 आर है, 45 आर है, 35, इसका मतलब है 50 K G per metre weight, 45 K G per metre, 35 broad gauge के लिए। मीटर गेज के लिए 35, 30 एंड 25, नैरो गेज के लिए 25, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंगली ठीक है, इसके अकॉर्डिंगली क्या होगा आपका जो बेस्ट ऑप्शन है वो है आपके पास 45, तो 44.7, ठीक है, 44.7। Now 52 KG rails are mostly used in, ठीक है, बाकी हम लोग जो अगला सेशन होगा, जो अगला 52 केजी पर मीटर, एक मीटर लेंथ का वेट है दिलीप, वो एक मीटर लेंथ का वेट है। नवाब साहब sir I am Covid positive, इसने 10 दिन से क्लास नहीं ले पा रहा, बेटा ध्यान रखिए, ठीक है, ध्यान रखिए अपना। तो 52 KG rails are mostly use in, ठीक है, तो ब्रॉड गेज में यूज करते हैं हम लोग मेनली, ब्रॉड गेज में। अगला सवाल, और सेकंड सेशन में हम लोग क्या करने वाले हैं कि 50% क्वेश्चन आपके ईएससी के रहेंगे, ठीक है, 50% क्वेश्चन आपके एटलीस्ट 50% क्वेश्चन engineering सर्विसेज के रहेंगे। अगला सवाल, ballast is use in railway section to serve as, ballast is use in railway section to serve as, या ballast use to serve the following purpose in railway tracks. तो बैलास्ट का काम क्या होता है? एन इलास्टिक बेड प्रोवाइड करता है। इलास्टिक बेड का मतलब है जब रेल गुजरेगी तो वहां पर कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन होंगे, उनको दोबारा रिकवर कर लेगा। It also works as a foundation of railway track, protects from animals. ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? Both A and B. Answer क्या हो जाएगा? Both A and B. अगला सवाल, the Indian railways has been divided into 6 zone, 12, 8 zone, 16। तो जिस समय का ये क्वेश्चन बना है उस समय के हिसाब से 16 जोन, आज के हिसाब से 18। अभी कितने हैं? 18 जोन्स हैं। <coughs> सॉरी, अभी कितना है? 18। Next question, what is sleeper density? आज बच्चे कहाँ गायब हैं? आज कहाँ गायब है जनता? अटेंडेंस लगाते रहिए, आते रहिए, अटेंडेंस लगाते रहिए। Sleeper density is, what is sleeper density? तो number of sleepers पर रेल लेंथ, जो रेल बनती है वो स्मॉल पीसेस से मिलकर बनी होती है, 13 मीटर लेंथ के ब्रॉड गेज के लिए। तो एक स्टैंडर्ड रेल लेंथ में नंबर ऑफ स्लीपर्स के हम लोग क्या बोलते हैं? स्लीपर डेंसिटी बोलते हैं।
इसको एम प्लस एन से आप लोग रिप्रेजेंट करते हैं। अगला सवाल, the standard length of rail for broad gauge and metre gauge are respectively, ठीक है, तो बेस्ट ऑप्शन क्या है इसका, ब्रॉड के लिए 13 और ये thirteen comma twelve, thirteen comma twelve, ठीक है। अगला सवाल, the rail sections nowadays design in India railways, ठीक है, तो अभी हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, फ्लैट फुटेड यूज कर रहे हैं। क्या यूज कर रहे हैं, flat footed. The rail section is designated by its, rail section को आप कैसे डेजिग्नेट करते हो, कैसे उसको पहचानते हो, टोटल लेंथ से, टोटल वेट से, क्रॉस सेक्शन एरिया से या वेट पर मीटर लेंथ से। तो आंसर क्या होता है, वेट पर मीटर लेंथ से, ठीक है, वेट पर मीटर लेंथ। अगला सवाल, the rail section is designated by its, ठीक है, तो सेम ही सवाल है एक तरीके से, रेल सेक्शन बोलो या रेल बोलो, ठीक है, I section का होता है ना आपका, रेल को एक सेक्शन है ना, तो total length, total weight, cross section area, again क्या, weight per metre length, again weight per metre length. अगला सवाल, composite sleeper index is determined to, composite sleeper index हम लोग किसने यूज करते हैं, C S I, C S I composite sleeper index. Sleeper density requirement no, number of fixtures requirement for a particular type of sleeper, durability of sleeper, mechanical strength of wooden sleepers and thereby gives it suitability to be used as sleepers, ठीक है, तो वुडन स्लीपर की स्ट्रेंथ के लिए हम लोग इसको क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है। तो composite sleeper index measures the mechanical strength of timber derived from its composite properties. Formula कभी पूछ ले तो ये होता है, सी एस आई बराबर होता है S plus ten H upon twenty. S जो होता है स्ट्रेंथ इंडेक्स होता है, ये स्ट्रेंथ बताएगा, एच हार्डनेस इंडेक्स होता है। तो फॉर्मूला, और दूसरा टिम्बर की मैक्सिमम प्रॉपर्टीज आप लोग जानते हैं कि 12% मॉइस्चर पर, 12% मॉइस्चर पर मेजर की जाती हैं, तो ये भी है। इसके अलावा इसमें पूछ सकता है कि अलग-अलग स्लीपर के पर्पज़ होते हैं। ट्रैक स्लीपर के लिए 783, क्रॉसिंग्स पर 1352 और ब्रिज पर होना चाहिए 1452, ठीक है। तो मिनिमम सी एस आई भी दे रखा है कि ट्रैक स्लीपर के लिए वैल्यू कितनी है, 783, तो 786 से आपको याद आ जाएगा, <laughs> ठीक है, उसके क्लोज का ही 783, ठीक है। तो ये अदर चीज़ें थी जो इसमें आप जान सकते हैं। अगला सवाल, which of the following sleeper provide the best elasticity of track. तो जो वुडन स्लीपर होते हैं ये सबसे बढ़िया होते हैं इलास्टिसिटी के मामले में, ठीक है।
अगला सवाल, for a curved railway track with gauge G in meter, radius R in meter and speed V in meter per second, super elevation in meter is given by. अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हम लोग हाईवे में जो लेते थे इसको स्मॉल ई जो होता था सुपर एलिवेशन में, हम लोग वहाँ पर स्मॉल ई को रेशो लेते थे कि ये होता था ई और ये होता था विड्थ ऑफ, विड्थ ऑफ, ठीक है, रोड या पेवमेंट। तो ई बराबर होता था capital E upon W. Actual में डब्ल्यू होना चाहिए ये यहाँ पर, लेकिन ये होता है तो हम लोग टेन थीटा बराबर अप्रोक्सीमेटली साइन थीटा करके कर देते हैं। बट रेलवे में क्या होता है, रेलवे में क्या होता है कि ठीक है, ये आपका जी हो गया, ये ई हो गया, तो सुपर एलिवेशन को सीधे सीधे ई से दिखाया जाता है। तो यहाँ पर tan theta approximately sine theta is equals to E upon G. तो यहाँ पर ये ई अपॉन जी बराबर हो जाएगा V square upon R G. तो स्मॉल ई बराबर हो जाएगा capital G V square upon R into G. अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा वी मीटर पर सेकंड में, तो आपके पास ये ऑप्शन हो सकता था, बट इसमें स्मॉल जी नहीं आ रहा ना अपॉन में, अपॉन में स्मॉल जी आना चाहिए ना, ई प्लस एफ बराबर V square upon R G होता है ना, तो इसमें क्योंकि स्मॉल जी नहीं है तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता, ये भी नहीं है। सी हो सकता है क्या, तो वन अपॉन जी की वैल्यू देखनी पड़ेगी आपको, वन अपॉन जी, तो one upon ten zero point one होता तो ये भी नहीं होता, तो आंसर होगा तो यही। बस यहाँ पर देख लीजिएगा कि बी जो है वो मीटर पर सेकंड में ना होकर किसमें होगा आपके पास, किसमें होगा आपके पास, बी जो होगा वो किलोमीटर पर आवर में होगा, के एम पी एच में, ठीक है। तो जो आंसर होना चाहिए वो डी होना चाहिए, बट वेलोसिटी में करेक्शन करना पड़ेगा किलोमीटर पर आवर में, किलोमीटर पर आवर में, ठीक है।
हम्म, तो ये सही हो जाएगा। चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ चंद प्रताप इसीलिए बोल रहे हैं वहाँ पे कर, आपको क्या करना पड़ेगा, करेक्शन करना पड़ेगा, करेक्शन करना पड़ेगा। Next question, for the construction of a 640 metre long, 640 metre long broad gauge railway track by using a sleeper density of M plus five and the length of each rail is 12.8 meter, the number of sleepers required will be. तो यहाँ पर आप देख लो कि काफ़ी दूर दूर हैं वैल्यूज़, है ना, तो अप्रोक्सीमेट, अच्छा ई एस सी 2020 में आया ये, बढ़िया। तो 640 में कितना हो जाएगा आपके पास, नंबर ऑफ स्लीपर्स हो जाएंगे आपके पास क्या, 12.8, ठीक है। तो नंबर ऑफ स्लीपर्स निकाल लेंगे आप यहाँ से, ठीक है। आ गया सभी का आंसर। तो आपके पास आ गया नंबर ऑफ स्लीपर, ठीक है। ये आप देखिएगा कितना, कितनी आ रही है वैल्यू आपके पास, जितनी भी आए। अब हमारे पास क्या है, एम प्लस फाइव है, ठीक है, एम प्लस फाइव। तो एक स्लीपर में कितना, सॉरी, एक रेल में कितने स्लीपर्स लगेंगे आपके पास, 12.8 प्लस 5 यानी कि 17.8। आप इसको अप्रोक्सीमेटली 18 भी मान सकते हो, नहीं तो यहाँ से कर लो आप, ठीक है। तो एक रेल लेंथ में कितने स्लीपर्स लगेंगे वो निकाल लीजिए आप, और टोटल नंबर ऑफ रेल्स निकाल लीजिए। हर्ष सागर सर मुझसे न्यूमेरिकल नहीं बनते हैं, क्या करूँ? प्रैक्टिस करो बालक, प्रैक्टिस करो, ठीक है। हाँ दिलीप ऐसे भी कर सकते हो। तो आंसर आपका 900 आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा आपका, 900 आ जाएगा, ठीक है। चलिए दूसरा तरीका जल्दी से करने का ये था कि आप 640 को आप ले लेते 650 और 12.8 को ले लेते 13 और इंटू 8, तो तेरह पंजे पैंसठ, अट्ठारह पंजे नब्बे, वहाँ से 900 भी आ जाता। जावेद खान जी एस्टिमेशन कॉस्टिंग भी हो जाएगा, चिंता मत कीजिए, ठीक है, वो भी हो जाएगा। अगला सवाल, 155 और 60, मयंक भैया बहुत बढ़िया स्कोर है, ये थोड़ा सा ही रह गया, आप थोड़ा सा और कोशिश कीजिएगा। The minimum value of composite sleeper index CST prescribed on Indian Railway for track sleeper, अभी बताया था 786 से याद रहेगा, सात सौ तिरासी, सात सौ तिरासी, ठीक है, तो 783 हो जाएगा, ठीक है। अभी बताया था 783, 1352, 1455। अगला सवाल तो आप कीजिए, हम जरा पानी पी लेते हैं। तो देखिए ये फ़ायदा होता है हमें, ये फ़ायदा होता है हमें अगर हम क्वेश्चन के सॉल्यूशंस को भी ध्यान से पढ़ते हैं। अगर हम क्वेश्चन के सॉल्यूशंस को ध्यान से पढ़ते हैं तो कई बार वहाँ से हमें आगे के क्वेश्चंस में हेल्प हो जाती है, थोड़ा सा आसानी हो जाती है। अगला सवाल, in a permanent way the cement concrete sleepers of 250 mm width are placed at a spacing of 700 mm. Determine the depth of blast. तो डेप्थ ऑफ ब्लास्ट का फॉर्मूला क्या होता था, S minus W upon two, जहाँ एस क्या हो जाता था, सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग 700 माइनस डब्ल्यू क्या हो जाता है, विड्थ और अपॉन 2, ठीक है। ये सब एम एम में दिया हुआ है तो सॉल्व कर लीजिएगा। वैल्यू आएगी 225 एम एम, यानी कि 22.5 सेंटीमीटर। बिल्कुल सही कर रहे हैं आप लोग, ठीक है, ठीक है भाई। तो सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग होती है, तो इनर फेस से, इनर फेस से ये जो डिस्टेंस है वो एस माइनस डब्ल्यू बचती है, ठीक है। और ये जो डिस्पर्जन होता है वो 45 डिग्री के एंगल पर होता है, तो जितनी डिस्टेंस ये होगी उतनी ही डिस्टेंस ये होगी। तो ये डिस्टेंस कितनी होगी, S minus W upon two होगी, तो ये भी S minus W upon two आ जाएगा। पीडीएफ मिलेगी बेटा टेलीग्राम ग्रुप में, टेलीग्राम में। अगला सवाल, distance between inner faces of the flanges is kept. बेटा बुक की पीडीएफ नहीं है मेरे पास, एक एक क्वेश्चन को लगाना पड़ता है, बहुत मेहनत पड़ती है।
आंसर ए हो जाएगा equal to gauge distance. Answer A हो जाएगा इक्वल टू गेज डिस्टेंस। अगला सवाल, तो falling weight test, tensile test, hammer test. Falling test are conducted for the, the compulsory test are, the compulsory test are. तो जो कंपलसरी टेस्ट है वो 1 एंड 2 है, तीनों टेस्ट होते हैं बट कंपलसरी 1 एंड 2 है। तो यहाँ पर पूरा प्रोसीजर लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिएगा। The following test are conducted to determine the serviceability of a rail section. पहला है फॉलिंग वेट और टप टेस्ट। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, रेल पीस लेते हैं 1.5 मीटर का, इसके अंदर से भी सवाल बन सकते हैं। जैसे फॉलिंग टेस्ट के लिए हम जो सैंपल लेते हैं उसकी लेंथ 1.5 मीटर होती है। इसके ऊपर एक टप यानी कि एक टुकड़ा होगा, वेट होगा 1000 केजी का। इसको क्या करेंगे, ड्रॉप करेंगे, कितनी हाइट से, 7.2 मीटर से, ठीक है। और जब ये स्ट्राइक करेगा तो कोई फ्रैक्चर नहीं होना चाहिए। फिर होता है tensile test. The tensile strength of rail should not be less than 72 KG per M M square with minimum elongation of 14%, ठीक है। टेंसाइल टेस्ट आप लोग जानते हैं। For manganese rails 12%, for carbon quality rails. Third होता है आपके पास hammer test. The foot of test rail piece of rigidity rigidly gripped in a vertical position and the head of rail is stuck with 4.5 kg hammer. तो रेल के हेड पर 4.5 kg hammer से क्या करेंगे, तब तक हिट करेंगे जब तक इसका जो वेब है वो एक स्टैंडर्ड डायमेंशन तक बेंड ना कर जाए, ठीक है। लेकिन this test is no longer required as per I R S oblique T 1888, ये कोड होगा, इसके अकॉर्डिंगली अब हमें ये थर्ड टेस्ट हैमर टेस्ट नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, ठीक है भैया। तो स्टार्टिंग के दो जो है वो कंपलसरी हैं और थर्ड वाला अब कंपलसरी नहीं रहा, कंपलसरी नहीं रहा। ऋषभ जी बुक की पीडीएफ के चक्कर में मत पड़िए, बड़ी सस्ती किताब है, बुक खरीद लीजिए। Good evening. बुक परचेज कर लीजिए भैया, जिसने बुक बनाई है उसने इतनी मेहनत की है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आपके लिए सेलेक्ट किए होंगे, तो उसकी मेहनत की गुरु दक्षिणा उसको जानी चाहिए, है ना। इतने सस्ते में बुक मिल रही है।
ठीक है, एक आईएएस मास्टर की एसएससी जेई की बुक्स मेरे को बहुत बढ़िया लगी, और एक ये बुक, ठीक है, क्योंकि एसएससी जेई का जो आईएएस मास्टर ने सोल्यूशन दिया है वो बहुत बढ़िया दिया है। उसकी सबसे खास बात यह कि हर क्वेश्चन के साथ जो सोल्यूशन है वो बड़ा डिटेल में। अगर आप किसी भी जेई एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो कम से कम उस किताब को तो पढ़ना ही चाहिए, उस किताब को तो पढ़ना ही चाहिए। तो क्या हो जाता है उससे कि आपको कोई भी नोट्स, कोई भी बुक उठाकर देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको क्वेश्चन का सोल्यूशन नहीं पता और फिर सोल्यूशन जो वो पीछे नहीं दिया, क्वेश्चन के साथ में ही सोल्यूशन दिया हुआ है। जैसे मैं आप लोगों के लिए क्या करता हूँ, पीडीएफ जब आपको प्रोवाइड करता हूँ तो एक क्वेश्चन है तो इसका सोल्यूशन साथ में लगा हुआ है, ताकि आपको सोल्यूशन के लिए भटकना ना पड़े। इसके जहाँ क्वेश्चन है साथ में ही सोल्यूशन है, तो उससे बहुत फास्ट जो है वो रिवाइज हो जाता है वहाँ से। और सेम काम किया इन्होंने यूथ वालों ने। हाँ, ईएससी तो खैर ईएससी का तो स्टैंडर्ड अलग ही है, ठीक है, ईएससी तो अलग ही है, सारी बुक्स बढ़िया, मतलब ये दो जेई लेवल के लिए बता रहा हूँ। हाँ, आईएएस मास्टर कोचिंग आप जानते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमें क्या है, इन बुक्स को पीडीएफ के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए। छः, सात सौ आठ सौ रुपये की जो भी किताब है अगर आप पे कर सकते हो तो मैं कहूँगा आप इन, इनको परचेज करो। उससे क्या होता है, जब मॉनिटरी बेनिफिट होता है तो लोग और एफर्ट लगाते हैं। जितनी ज़्यादा इनकी किताब सेल होगी, इनकी जितनी ज़्यादा ये बुक सेल होगी, ये उतना ज़्यादा इस तरीके का अच्छा मैटर लाने की कोशिश करेंगे, इसकी गलतियों को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। लेकिन हम सब ऐसे ही पीडीएफ से काम चलाने लगेंगे, इनके पास पैसा नहीं जाएगा, इनके पास पैसा नहीं जाएगा तो ये फिर कैसे वर्क करेंगे, है ना। क्लियर हो गया? आगे बढ़ें, चलिए। For a sleeper density of N plus five the number of sleepers required for constructing a broad gauge railway track. तो यहाँ पर आप सीधे सीधे क्या कर लो, तेरह मीटर ले लो, तो साढ़े छः सौ बटे तेरह गुना तेरह और पाँच अट्ठारह कर दीजिएगा। नहीं, अब गड़बड़ हो जाएगी आपके पास, अब गड़बड़ हो जाएगी आपके पास, क्योंकि आपके पास आठ सौ अस्सी भी ऑप्शन है और नौ सौ भी ऑप्शन है, आठ सौ अस्सी भी ऑप्शन है और नौ सौ भी ऑप्शन है, ठीक है। तो अब आपको एग्जैक्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा। रेल लेंथ दी नहीं है, बहुत क्लोज ऑप्शन दिए हुए हैं, रेल लेंथ दी नहीं है आपको, तो आपको एग्जैक्टली करना पड़ेगा। तो six fifty upon twelve point eight into seventeen point eight, जरा करके बताइए कितना आ रहा है।
तो 903 पॉइंट समथिंग आ रहा है, तो आंसर 900 ही है, आंसर हालांकि 900 ही आ रहा है। अच्छा एक चीज़ है इसमें, ये कंफर्म करनी पड़ेगी, यहाँ पर एक चीज़ कंफर्म करनी पड़ेगी कि यहाँ पर कंफर्म करनी पड़ेगी कि यहाँ पर हम लोग जब हम लोग 650 अपॉन 12.8 कर रहे हैं तो यहाँ तक तो ठीक है। अब इसको हमें ये जो वैल्यू हम ले रहे हैं 17.8, इसको ऐसे फ्रैक्शन में लिया जाएगा या इसको इंटीजर में रखा जाएगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लग जाता है, यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि जब हम इसको मल्टीप्लाई करें तो 17.8 से मल्टीप्लाई करें क्या 18 से मल्टीप्लाई करें, क्योंकि अगर मैं 18 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी 914, हालांकि 914 ऑप्शन में नहीं है। हाँ, अमित गुप्ता जी ने बोला कि स्लीपर डेंसिटी फ्रैक्शन में नहीं लेते हैं, सो 12.8 प्लस 5 ना लेकर हम लोग क्या करेंगे, 18 लेंगे। यही बात मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, यही बात मैं बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर ये आपने कंफर्म कर दिया, ठीक है। हाँ, तो 914 बट ऑप्शन में नहीं है, तो आप क्या कीजिए फिर 918 ले लीजिए। कितना ले लीजिए, 918 इंटर। हाँ, मयंक भी कहना है सर इंटीजर होना चाहिए मल्टीप्लाई करने के लिए, तो वेरी गुड, सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया, चलिए वेरी गुड, ठीक है। तो फिर क्या करें, इसका आंसर आपका 914 आ रहा है, तो जब 914 आ रहा है तो आप 900 पे तो लगाओगे नहीं, तो बेस्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए, 918। स्लीपर जितने चाहिए उससे कम तो प्रोवाइड नहीं करोगे, ज़्यादा ही प्रोवाइड करोगे ना। लेकिन एक दिक्कत यहाँ पर ये भी है, एक दिक्कत यहाँ पर ये भी है कि आ, अगर मैं जो एग्जैक्टली 900 ऑप्शन में है और अगर मैं सीधे सीधे इसको साढ़े छः सौ बटे तेरह गुणा अट्ठारह से करता हूँ तो यहाँ से सीधे सीधे 900 भी आ रहा है, यहाँ से सीधे सीधे 900 भी आ रहा है, ठीक है। तो क्या किया जाए, क्या किया जाए, चलो अभी इस क्वेश्चन को आप लोग क्या कर लो, डाउट में डाल दो। मैं अभी जब अगला सेशन जब मैं लिखूँ कि अच्छी बात यह है कि ये क्वेश्चन ईएससी में आया 1999 में, तो जैसा मैं कहते हुए चल रहा हूँ कि आगे के जो सेशन होंगे उसमें ईएससी के क्वेश्चन मैं कराऊंगा, तो वहाँ पर ये क्वेश्चन रिपीट होगा, वहाँ पर ये क्वेश्चन जो है वो रिपीट होगा, ठीक है। तो मैं इसको और थोड़ा सा क्लियर कर दूंगा अभी आपको, ठीक है। यहाँ पर भी एक थोड़ा सा संशय है। हाँ वैसे तो नाइन नौ से ही लगना चाहिए, क्योंकि अगर उस तरीके से करते ना तो नाइन वन फोर ऑप्शन में होना चाहिए, तो नाइन वन फोर ऑप्शन में नहीं है, नाइन एट ऑप्शन में है। और विदाउट कैलकुलेटर कैलकुलेशन वाला भी अगर आप पॉइंट लें तो नौ सौ, ठीक है। तो नाइन हंड्रेड ठीक है, नाइन हंड्रेड पर लगा लो, ठीक। बाकी कंफर्म करता हूँ मैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं, ये भी सही है। बुक में देख ले, बुक में क्या लिया हुआ है, बुक में तो नाइन हंड्रेड ही दिया है, बुक में तो नाइन हंड्रेड ही दिया है, ठीक है, बुक में नाइन हंड्रेड ही दिया है। अगला सवाल यहां से भी क्लियर हो जाता है, चलो इस सवाल से क्लियर हो गया, इस सवाल से क्लियर हो गया। If the sleeper density is nine N plus six then what will be the number of sleepers required for constructing a 500 metre 500 metre broad gauge track, rail length 13 metre. ये यूपीपीसीएल एई का क्वेश्चन है, और ये वाला जो क्वेश्चन था आपका वो यूपीपीएससी का था, ये यूपीपीएससी का था। तो यूपीपीसीएल के क्वेश्चन में जब 13 मीटर लेकर किया गया है और उसने मेंशन भी कर दिया है, इसने मेंशन भी कर दिया है रेल लेंथ 13 मीटर, तो 13 मीटर लेकर ही करो, ठीक है, 13 मीटर लेके ही करो, ठीक है भाई। तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ बटे तेरह गुणा उन्नीस, ठीक है, तो पाँच सौ बटे तेरह गुणा उन्नीस कर दीजिएगा, तो जो वैल्यू आएगी वो आएगी लगभग लगभग सात सौ तीस, बट ऑप्शन में नहीं है, तो जो क्लोजेस्ट ऑप्शन है वो यही बचता है, क्लोजेस्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, क्लोजेस्ट ऑप्शन इज बी। अगला सवाल, अगला सवाल, आईएएस मास्टर ईएससी प्री में भी नाइन नौ सौ ही दिया है, ओके बढ़िया।
Next question, minimum depth of ballast cushion for a broad gauge wooden sleeper of इतना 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 width 75 centimetre spacing is. तो अभी तो हमने किया था डी बराबर S minus W by two लगा दीजिए, 75 माइनस 25 अपॉन टू, तो 25 सेंटीमीटर सभी का आ गया होगा, 25 सेंटीमीटर, ठीक है। अगला सवाल, what do you mean by a sleeper density of M plus seven in railway engineering? ठीक है, तो एम प्लस सेवन से क्या मतलब है? Number of sleepers required per kilometre 1007, Shri Shri 1008 ही कर देते इसे। Number of sleepers between any two station, distance in kilometre plus seven. Number of sleepers per rail length बराबर length of rail in metres plus seven, तो यही हो रहेगा। अब ऐसे सवाल आते तो हमें हैं, लेकिन सवाल पढ़ने में समय लगता है, तो बस इसलिए होता है कि सवाल पढ़कर तो आंसर देना ही पड़ेगा। अगला question, the gauge width in metre for broad standard and narrow gauge. तो ब्रॉड सबसे पहले है, ठीक है, देन आपका स्टैंडर्ड आंसर क्या हो गया, सी हो गया आपका। ब्रॉड के लिए 1676, 1435 और 762, यही आंसर हो जाएगा। हालाँकि नैरो में आपका 610 एम एम का भी ट्रैक होता है, 610 का भी है ना। चलिए अगला सवाल, what will be the radius of curvature in meter for a transition length for a 3.5 degree curve for a high speed broad gauge line? ठीक है, तो रेलवे में हम लोग क्या लेते हैं, 1750 बटे आर, 1750 बटे R. Number of rain gauges यार हाइड्रोलॉजी में पढ़ेंगे, rain gauges, rain gauges hydrology में पढ़िएगा, यहाँ क्यों पूछ रहे हो। 1750 बटे आर निकाल लीजिएगा, यहाँ डी जो होता है वो डिग्री में होता है, तो 1750 बटे 3.5 सॉल्व कर लीजिएगा, आंसर कितना आ रहा है, 500 आ रहा है।
रेन गेज नहीं, सिंपल रेल वाले गेज। आपने रेन गेज लिखा था इसलिए मैंने सोचा कि रेल वाले गेज। कौन से चार गेज की बात कर रहे हो? Broad gauge, standard gauge, metre gauge, narrow gauge, ये सारे इन सब की बात कर रहे हो। तो अपने पास बेसिकली टोटल तो चार है ना, broad gauge, standard gauge, metre gauge, narrow, और नैरो में भी दो है फर्दर, है ना, नैरो में भी दो है, तो टोटल पाँच हो गए। इसकी बात कर रहे हो। To provide a cant in rails, wooden sleepers are cut to a slope at rail seat. ठीक है, तो भैया यही आपके पास क्या है, एक वुडन स्लीपर था, तो ये स्लीपर था ऐसा, बट इसको क्या किया जाता है, इस तरीके से इसको कट किया जाता है ताकि इस पर क्या रखा जा सके, रेल को इस तरीके से रखा जा सके। ठीक है, ये हो गया आपका। तो जो व्हील का जो स्लोप होता है इसको अपन लोग क्या बोलते थे, कोनिंग। जो रेल का स्लोप होता था इसको बोलते थे हम लोग कैंटिंग, और जो स्लीपर का जो स्लोप है इसको क्या बोलते थे, edging. Edging one in twenty, very good, सभी को याद है, बहुत बढ़िया। तनिष्का का आंसर क्वेश्चन से पहले ही आ रहा है। तनिष्का ने पीडीएफ हैक तो नहीं कर ली? चलिए अगला सवाल। आप ए भी लग गए पर ड्राइंग नहीं बदली, मतलब ड्राइंग बेकार है। <laughs> हाँ, अगला सवाल। अभी लगे कहाँ यार, अभी तो लगने दो, अभी तो खाली एग्जाम ही तो निकला है, और यही बनेंगे ना, ड्राफ्टमैन थोड़ा ना बनेंगे जब ड्राइंग अच्छी हो जाएगी, खराब ही होगी समय के साथ।
In railways most severe gradient is gradients of rack railways, track railway, pusher gradient, momentum except pusher gradient, जहां पर आपको क्या करना होता है, एक्स्ट्रा इंजन लगाना पड़ता है पुश करने के लिए, तो पुशर ग्रेडियंट। अगला सवाल, अगला सवाल, बड़ा घटिया जोक याद आ रहा है इसके नाम पर। जो, जो क्या पीजे है वो क्या था कि ऐसी, ऐसी लड़की का नाम क्या होगा जो अपने ही पापा, अपने ही फादर को धक्का दिया हो, है ना। ऐसी लड़की का नाम क्या होगा जिसने अपने ही फादर को धक्का दिया हो। ठीक है भाई, तो the formula for the determination of super elevation on a curve of broad gauge track with usual broad gauge के लिए, यार अभी हमने थोड़ी देर पहले फार्मूला पढ़ा था, ई बराबर G into V square upon one twenty seven R, ठीक है, जहाँ पर वी क्या है आप लेंगे किलोमीटर में, वी क्या लेंगे किलोमीटर में, ठीक है, और ई आएगा आपके पास लेकिन वहाँ पर मीटर में आएगा, ठीक है। तो, तो ये यहाँ पर जब आप वैल्यू रखोगे तो जी की वैल्यू कितनी रखोगे आप, 1.676, ठीक है। अच्छा, अब ये जो क्वांटिटी होती है ना, ये क्वांटिटी यूनिट लेस होती है, ये क्वांटिटी जो होती है वो यूनिट लेस होती है, तो जिस यूनिट में जी रखोगे उसी में आपको ई मिलेगा। तो इसे आप क्या करो, सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो 100 से गुणा करके, और वी स्क्वायर और अपॉन ये क्या कर दो 127 और आर। तो सॉल्व कर लेना, सॉल्व कर लेना, जो वैल्यू आएगी वो 1.315 बन जाएगी, 1.315। सेम क्वेश्चन आज इन गेट 2017, गेट में भी आया, बढ़िया। तो 1.315 वी स्क्वायर अपॉन आर ये हो जाएगा। <coughs> पुष्पा भाई साहब, ये क्या मतलब, पुष्पा क्या आ गया, भाई साहब क्यों लगा दिया। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल।
<laughs> अमित गुप्ता कह रहे हैं कौन सा पुष्पा वाला आया था गेट में? <laughs> ये तो उससे ही वाला जोक हो गया। मैं भी ये सोच रहा था कि गेट में ये वाला क्वेश्चन आया था। <laughs> चलिए अगला सवाल, narrow gauge is adopted where. तो नैरो गेज कभी गए हो शिमला उमला घूमने? शिमला में है ना ट्रेन, शिमला में और कहाँ और कहीं पर भी है। तो जहाँ पर हिली टेरेन होता है, क्योंकि क्या होता है हिली टेरेन में आपको मालूम है कि जो रास्ता है वो पहाड़ों को काट काट कर जनरली बनाया जाता है, कटिंग करनी पड़ती है एरिया के, और कर्व बहुत ज़्यादा होता है। तो कर्व्स पर, ठीक है, हवाएं चल रही हैं सर यहाँ, तो कहाँ पर? <laughs> तनिष्का कह रही है अब नज़र लग गई मेरे नेट को, अब मेरी वीडियो ही नहीं चल रही है। तो मम्मी को बोलो ना, कुल्लू मनाली दार्जिलिंग में। अच्छा, मैं गया था शिमला जब एक एग्ज़ाम देने गया था, तो कोशिश की वहाँ पे टिकट मिल जाए, बट पहले से ही बुकिंग हो रखी थी। तो टॉय ट्रेन बोलते हैं शायद, टॉय ट्रेन बोलते हैं इसको वहाँ पर ना, तो हम टॉय ट्रेन में बैठ नहीं पाए, तो एग्ज़ाम देने गए और एग्ज़ाम देने आ गए। चिड़ियाघर में भी होता है, अच्छा हाँ हाँ ये भी सही है, चिड़ियाघर में भी होता है भैया। चलो तो चिड़ियाघर ऑप्शन में तो है नहीं। शाहजहाँपुर, अच्छा। अगला सवाल, कल यहाँ भी बहुत भयंकर आंधी तूफान था रात में। Equilibrium cant for a 3 degree curve on a broad gauge track if the permitted speed is 70 kmph, 70 kmph। तो मेरे ख्याल से अभी हमने एक फॉर्मूला प्रूफ किया, अभी हमने पीछे ये फॉर्मूला प्रूफ किया था, क्या हम इसको सीधे सीधे नहीं लगा सकते, है ना? यही लगा लें, ई बराबर 1.315 V square upon R, standard gauge broad gauge के लिए तो किया है, तो यही लगा लो यार, इतनी मेहनत की है। सेंटीमीटर में आएगा भी आपके पास, ई बराबर कितना था 1.315 वी स्क्वायर अपॉन आर, ये फॉर्मूला डायरेक्टली लगा दो। बट समस्या क्या आएगी, रेडियस नहीं दी, रेडियस नहीं दी, तो रेडियस भी तुमने अभी पीछे निकाली थी, लेकिन वो 3.5 के लिए थी। तो आर कितना हो जाएगा 1750 बटे तीन, आर हो जाएगा 1750 बटे तीन, तो 1.315 इंटू वेलोसिटी कितनी है 70, तो ये आपका सेंटीमीटर में आ जाएगा।
ठीक है, चलिए सम्यक बेटा बहुत कुटाई होगी तुम्हारी पकड़ के तुम्हें। 11.25 आ रहा है, बिल्कुल सही, 11.25 सेंटीमीटर इज द आंसर। ये इस तरीके से ना इनको स्पेशली नोट कर लिया कीजिए, बल्कि इनफैक्ट आपका एक नया क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, एक नया फॉर्मूला बन सकता है, जरा बताना, एक नया भी फॉर्मूला बन सकता है for broad gauge. For broad gauge super elevation बराबर जाएगा 1.315 अपॉन 1750 वी स्क्वायर डी सेंटीमीटर में, जहां वी के एम पी एच में हो जाएगा, डी आपका डिग्री में हो जाएगा। और ये वैल्यू देख लेना 1.315 अपॉन 1750 कितनी आती है, तो 1.315 डिवाइडेड बाई 1750, 0.001, 0.001 V square D. Sir IPL देखना कैसे चला है? मैंने तो एक बार एक बार सिंगल मैच नहीं देखा, कुछ पता ही नहीं है चल रहा आईपीएल में क्या चल रहा है, बिल्कुल नहीं देखा। हॉटस्टार अनइंस्टॉल करके। <laughs> No more new formula sir, already बहुत है, नहीं कर सको तो ठीक है। अब देखो आसान बन गया, 0.001 वी स्क्वायर डी आसान बन जाए तो ठीक है, मतलब नोट कर लो, याद रह जाए तो बढ़िया, नहीं तो कोई दिक्कत ही नहीं। बेसिक तो हमेशा बेसिक है ही, बेसिक तो हमेशा ही। तो ग्रेड कंपनसेशन और broad gauge track suggested in Indian railways, तो ब्रॉड गेज के लिए कितना 0.04, तो फॉर ब्रॉड गेज के लिए 0.04% पर डिग्री ऑफ कर्व और 70 upon R. For medium gauge 0.03% पर डिग्री ऑफ कर्व और 52.5 upon R. For narrow gauge 0.02% पर डिग्री ऑफ कर्व और 35 upon R, whichever is minimum. इस बुक की पीडीएफ नहीं है भैया, किताब खरीदो, किताब खरीदो, बुक खरीदिए। अभी थोड़ी देर पहले यही तो बात की हमने इतनी देर। अगला सवाल, which of the following is not the function of fastener? और इतनी मोटी बुक है, कौन इसकी पीडीएफ बनाएगा?
ये भी सही है Chand Pratap. Which of the following is not the function of fastener? वैसे अब उतना इंटरेस्ट रहा नहीं क्रिकेट में जो पहले रहता था, अब तो प्लेयर्स के नाम भी नहीं पता कौन-कौन खेल रहे हैं टीम में। Which of the following is not the function of fastener? To hold rails in proper position, to join rail with sleepers, to join adjacent rail, to join sleeper with ballast. D. क्या फर्जी बनाया ऑप्शन, ऑप्शन इतना फर्जी है बताओ। अगला सवाल, अगला सवाल। हे भगवान, तनिषा कह रही है मेरा लैपटॉप ही चलना बंद हो गया। बेटा रीस्टार्ट कर लो, रीस्टार्ट कर लो सिस्टम को। Maximum allowable grades are lower for railways than for highways. The reason is steel wheel on steel rails have greater frictional coefficient than rubber tires on pavement. ये तो वैसे ही खत्म हो गया क्योंकि कम होता है, ज़्यादा नहीं होता। Steel wheel on steel rails have lower frictional coefficient than rubber tires on pavement. High grade causes discomfort, तो डिस्कम्फर्ट तो दोनों जगह होगा। Trains are longer than vehicles, ये तो कोई बात नहीं हुई। तो बेटा होता क्या है कि जब हम लोग ग्रेड्स पर जा रहे हैं तो जब कोई व्हीकल इसके ऊपर जाएगा तो फ्रिक्शन लगेगा पीछे की ओर। ये फ्रिक्शन क्या करता है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। अच्छा, फ़ोन से कर रहे हैं, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो फ्रिक्शन कम होगा तो ग्रेड कम रखना पड़ेगा। देवेंद्र बेटा बस इस दो तीन क्लासेस और लगेंगी आपकी मैकेनिक्स में, फिर आपका सोम स्टार्ट हो जाएगा विजन बैच में। अब, अब देवेंद्र ने पूछ लिया सर न्यू सब्जेक्ट कब चलेगा बैच में, तो थोड़ा सा प्रचार करना तो बनता है अपना, ठीक है भाई। आप लोगों का एक आध मिनट ख़राब किया जाए।
ठीक है, तो जो न्यू बालक हैं वो जान लें, तीन बैच हमारे चल रहे हैं, एसएससी जेई मेंस का बैच चल रहा है, ईएससी प्री का बैच चल रहा है और वन ईयर विजन बैच चल रहा है, कंबाइंड थ्योरी प्लस क्वेश्चन। ठीक है, थ्योरी प्लस क्वेश्चन बैच है, सब कुछ करवाया जाएगा, वन ईयर बैच है। इसमें आपको गेट के क्वेश्चंस अलग से करवाए जाएंगे, ईएससी के क्वेश्चंस अलग से करवाए जा रहे हैं और एसएससी जेई मेंस और ऑब्लिक ईएससी मेंस इसके भी क्वेश्चंस चल रहे हैं। सब कुछ तीन हज़ार रुपये में, मात्र थ्री थाउजेंड रुपीज़ में आपको थ्योरी प्लस क्वेश्चंस, गेट के क्वेश्चंस अलग, ईएससी के क्वेश्चंस अलग, कन्वेंशनल क्वेश्चन एसएससी जेई और मेंस इसके अलग, ईएससी के अलग। ठीक है, और अभी इसमें मैकेनिक्स चला नहीं बेटा, पहले सोम तो पढ़ाना ही पड़ेगा, बिना सोम पढ़ाए, हाँ ठीक है, बिना सोम पढ़ाए बेटा आगे के सब्जेक्ट कैसे पढ़ाऊंगा, हर जगह दिक्कत होगी ना बिना सोम पढ़ाए तो। हाँ यार, आप लोग ही दूसरों को बताओ थोड़ा बहुत, बाकी सब तो भर भर कर ऐड करते हैं। चलिए अगला, this section of rail is decided on the basis of, this section of rail is decided on the basis of spacing of sleepers, type of rail, speed of train, gauge of track. Gauge of track broad gauge में अलग। हाँ मैकेनिक्स होगी, हालांकि आज थोड़ी हिम्मत नहीं हो रही है, शाम वाली क्लास तो मैंने ली नहीं आज एसएससी जेई मेंस की, आज रहने दूँ क्या उस क्लास विजन बैच की भी, थोड़ा तबीयत बहुत डल डल लग रही है। अच्छा अमित जी बहुत बढ़िया। The standard length of sleeper for broad gauge railway track in centimetre. The standard length of sleeper for broad gauge railway track in centimetre. ठीक है, तो आंसर सी हो जाएगा इसका 250। अगला सवाल, fish bolts are made of, fish bolts are made of. Thank you Vimlesh ji, thank you, thank you. Enjoy please and let be enjoy. <laughs> Fish bolts are made of, fish bolts किससे बनाए जाते हैं? याद रखिएगा, हाँ एग्जैक्ट 275, बट सबसे पास वाला ऑप्शन वही है तो उसी को टिक करेंगे। High carbon steel, high carbon steel, ठीक है। अगला सवाल, या चलो इसके बारे में थोड़ा सा और पढ़ लो, ठीक है, और पढ़ लो। Fish bolts are made of high carbon steel. Length of each fish plate is 45.72 centimeter. On Indian Railways, each pair of fish plates are connected to the rails by means of 4 fish bolts made of high carbon steel. The fish bolts have diameter of 3.2 centimeter यानी कि 32 mm. 32 mm के ये बोल्ट्स होते हैं, ठीक है। एक पेयर ऑफ फिश बोल्ट पर आपके 4 बोल्ट्स लगेंगे। फिश प्लेट की लेंथ भी दी हुई है, तो ये सारा है, इसको पढ़ लीजिएगा आप। अब अमित गुप्ता बोल ही रहे थे तो फिर हम यहाँ पे पूरा बता ही दें आपको। ब्रॉड गेज के लिए आप 275 गुना 25 गुना 13 ये साइज़ लेते हैं स्लीपर का, इसका ये बियरिंग एरिया है। मीडियम गेज के लिए 180 गुना 20 गुना 11.5, नैरो गेज के लिए 150 into eighteen into eleven point five. Wooden sleeper required for bridge and points and crossings are of thicker section, इनका सेक्शन थोड़ा सा क्या होगा, थिकर होगा। Dog spike 2 outer side 1 inner side, dog spike, Pandrol clip, सब भूल गए हम तो यार रेलवे का। चलिए अगला सवाल, what is the function of fish plate? ठीक है विकास टैग जी, लो आपके पूछने से पहले सब कुछ बता दिया आपको। बिमलेश सिंह जी बताना है तो ऑफलाइन कमेंट में बताइए ना, यहाँ तो सबको मालूम ही है जो क्लास में आ रहे हैं। बेयरिंग एरिया मतलब जितने एरिया पर स्ट्रेसेस आएंगे, राजन त्रियाल जितने एरिया पर स्ट्रेसेस आएंगे। अच्छा सही है, बढ़िया। What is the function of fish plate? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है तुम्हारी रेलवे में ट्रेनिंग चल रही है अभी? क्यों अमित गुप्ता जी, रेलवे में ट्रेनिंग चल रही है क्या अभी? ऐसा लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों। What is the function of a fish plate? क्या फंक्शन होगा? For fixing rails to sleepers, for fastening chairs to sleeper, for fixing wooden, बड़ी फिक्सिंग फिक्सिंग हो रही है आईपीएल में यार। To hold two rails together, इतनी फिक्सिंग नहीं करनी चाहिए, है ना, फिक्सिंग गलत बात है, फिक्सिंग गलत बात है। To hold two rails together, जोड़ने के लिए। फिश प्लेट को फिश प्लेट क्यों बोलते होंगे?
Bears of rail, wear of rails is maximum in, ठीक है, tangent track, sharp curve, tunnels, coastal area. तो आंसर क्या रहेगा? शार्प कर्व। कर्व पर क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जब ट्रेन आउटर साइड को भागेगी तो फ्लेंजेस रेल से क्या कराते हैं? टकराते हैं। अगला सवाल, cement used for railway sleepers is designated as. Railway sleepers में जो फिश की तरह शेप की दिखती तो नहीं यार, मैंने देखा तो था वहां पर, वो तो रेक्ट, अच्छा बढ़िया, ठीक है। तो सीमेंट यूज्ड फॉर, तो ओपीसी 53 यूज करते हैं because of flat shape. तो फ्लैट प्लेट लिखना चाहिए था ना, फ्लैट की वजह से फिश, फिश और फ्लैट, अब अंग्रेजी देखनी पड़ेगी मुझे, इस वाले फिश को इंग्लिश क्या बोलते हैं। चलिए, तो 53S, OPC 53 है लेकिन स्लीपर में यूज हो रहा है, इसने नाम बदलकर 53S कर दिया। तो cement use for railway sleeper is designated as 53S. It is because the cement used is OPC 53, strength 53 megapascal, code IS one double two six nine nineteen eighty seven, ठीक है, 1987। फिर से रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, रिपीटेड क्वेश्चन हो गया। अगला सवाल, अगला सवाल, two important constituents in the composition of steel used for rail are. तो रेल के लिए दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं? तो carbon and manganese, carbon and manganese, carbon and manganese ना। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। The transition curve adopted by Indian Railways with standard notions of the form. तो आपको मालूम है हाईवे में हम लोग क्या लेते थे? स्पाइरल, यहाँ पर क्या लेते हैं? क्यूबिक पैराबोला। और क्यूबिक है तो x की पावर क्या होगी? 3 होगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? y। y बराबर x cube upon six R L, cubic parabola. Answer is B.
पहचानने का तरीका एक्स की पावर थ्री है, सीधे इसी से पहचान लोगे क्यूबिक। बाकी सब में ये लीनियर है, ये एक्सपोनेंशियल है, ये स्क्वायर है, ठीक है, इससे भी आंसर बी हो जाएगा। अगला सवाल, what is the track capacity of a, what is the track capacity of a permanent way if 360 trains pass in a day? Valley curve in highway and railway, ठीक। बस दो चार क्वेश्चन और हैं, दो क्वेश्चन और होंगे इसके बाद में। What is track capacity of a permanent way if 360 train, आज नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा हुआ है, आज नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा हुए हैं कम टाइम में, थ्योरेटिकल था सीधे सीधे ना। तो ट्रैक कैपेसिटी तो 360 अपॉन 24 कर दीजिएगा, 360 अपॉन 24, एक दिन में 360 जा रही है तो एक घंटे में कितनी जाएंगी 15, तो 15 ट्रेन्स पर आवर, 15 ट्रेन्स पर आवर। अगला सवाल, what will be the radius of curvature in metre for a 3.5 degree curve, ये भी हो गया, रिपीटेड हो गया, 1750 बटे 3.5, मेरे ख्याल से 500 आ रहा था, कर लिया आपने, रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए भाई खत्म खत्म, मजा आ गया हमेशा की तरह, वेरी गुड। लेकिन यह है कि इस सेशन से आपके रेलवे के काफ़ी क्वेश्चन जो हैं, नहीं अभी इसके आगे और है, इसके आगे और है, ठीक है। और भैया मैं आप लोगों को मैं सही बता रहा हूँ इस बार, ठीक है, मेरी बात थोड़ा ध्यान से सुन लीजिएगा जो मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ। मैंने आज एक छोटी सी वीडियो भी शेयर की थी ग्रुप में। मैं लोको शेड, यहाँ पर जो लोको शेड है, यहाँ का जो शमशान घाट है, वहाँ पर कई बार गया हूँ, जाना ही पड़ता है किसी ना किसी की डेथ में, तो हार्डली एक आध डेड बॉडी कभी जलती हुई नज़र आती थी, बट आज उस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं कि बिल्कुल जगह नहीं है वहाँ पर, ठीक है, लाशें जलाने के लिए जगह नहीं है। मेरे दिल्ली के, मतलब जो दिल्ली के मेरे कॉन्टैक्ट्स में जितने, जैसे डी एस, मेरे D C Delhi college of engineering group का जो व्हाट्सएप ग्रुप है, ये ऐसे ग्रुप्स होते थे, ये ऐसे ग्रुप होते थे जिनमें मतलब मैसेज करने ऐसा लगता था कि कोई पाप कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि सबकी ज़िंदगी ना अल्ट्रा बिजी टाइप है कि एक मैसेज करना, मतलब उसमें बहुत ज़रूरत होती थी ना, तभी उस ग्रुप में मैसेज किया जाता था, नो फालतू की चिट चैट कुछ नहीं।
अभी उन दिल्ली के सारे ग्रुप में पता है क्या है, किसी को वो इंजेक्शन चाहिए रेमडेसिविर करके, किसी को ऑक्सीजन चाहिए, कहीं पर बेड नहीं मिल रहा, मतलब सुबह से शाम तक उस ग्रुप में ऐसी अफरा तफरी मचती रहती है, हर कोई हर किसी को कुछ ना कुछ चाहिए। बड़ा ख-, बुरा हाल है, बड़ा बुरा हाल है, ठीक है। तो भाई आप लोग बाहर लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं उससे मत देखिए कि बंगाल में रैलियां हो रही हैं, यहाँ पर इलेक्शन हो रहे हैं। आपको अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखना है, या जिसका जो काम है वो करेगा। पॉलिटिशियन का काम है इलेक्शन लड़ना, उनको वही लड़ना है, वो नहीं करेंगे तो फिर क्या करेंगे। हमारा काम है पढ़ाई करना, हम पढ़ाई करेंगे। डॉक्टर का काम है इलाज करना, वो इलाज करेगा। हर कोई अपना अपना काम कर रहा है। पुलिस है, डॉक्टर हैं, वो भी तो लगे हुए हैं ना कोरोना की वजह क्या, तो पॉलिटिशियन भी लगेंगे। तो हमें उनकी तरफ नहीं देखना, हमें अपना ध्यान रखना है। तो आप लोग सभी अपना और अपनी फैमिलीज़ का ध्यान रखिए, ठीक है। मास्क लगा के आपने रखना ही रखना है ये। और ये सब हुआ भी हम लोगों की वजह से। मैं सही बताऊं, आप किसी को कोस लो, आप गवर्नमेंट को कोस लो, किसी को कोस लो, कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये सब टोटली लोगों की लापरवाही की वजह से हम लोग इतने ज़्यादा लापरवाह हो गए इस बीच में ना। ऐसा लगने लगा कि कोरोना वोरोना सब धोखा है, कुछ नहीं है, बस ऐसे ही हो रहा है सब कुछ, ठीक है। तो लेकिन हाँ, आप देवेंद्र बीमार हैं, निशिकांत हमारे एक स्टूडेंट थे वो हॉस्पिटलाइज है, नितिल हॉस्पिटलाइज रहा, अजय सर, केतन सर, उन दोनों को हो गया दिल्ली में, ठीक है। और मतलब काफ़ी बुरा हाल है, ठीक है। ब्रिजेंद्र जी हैं अपने, ब्रिजेश जी हैं, ठीक है, अनुज है, ये आइसोलेशन में अभी एक स्टूडेंट अपनी ज्योति का, उसके मम्मी पापा को हो रखा है, अंशु जी हैं, उनकी दादी जी को हो रखा है। मतलब बहुत लोग, मतलब इतना पहले नहीं सुना। यहाँ पर मेरे फ्रेंड्स हैं, क्लोज फ्रेंड्स, उनको हो रखा है। तो इतना बुरा हाल पिछली बार नहीं था जितना इस समय। तो आप लोगों से मैं बोल रहा हूँ यार, प्लीज़ अपना ध्यान रखिए, सभी लोग फैमिली का ध्यान रखिए, घर से बाहर कम से कम जाइए। और मतलब बाकी सब आप लोग जानते ही हैं क्या करना है। ये व्हाट्सएप फेसबुक पे जो अफवाहें चलती रहती हैं उससे बच के रहिए, ठीक है, उनसे बच के रहिए। किसी कहने में मत आइए कि ये फ़र्ज़ी है, ये ऐसा है वैसा है जैसा है, ठीक है। और मैं आपको बता रहा हूँ हॉस्पिटल्स का तो और बुरा हाल है, मुझे समझ में नहीं आ रहा हॉस्पिटल में लोग मर रहे हैं या लोगों को मार रहे हैं, कुछ नहीं पता। जिस तरह की वीडियोज़ आ रही हैं, कल दिल्ली की वीडियोज़ थी कि पेशेंट एडमिट किया, ठीक ठाक था, शाम तक पता चला पेशेंट का है, पता ही नहीं चल रहा पेशेंट कहाँ है, जिंदा है मर गया कहाँ गया कुछ नहीं पता। तो हॉस्पिटल जाने की नौबत ना आए, हॉस्पिटल जाने की नौबत ना आए, इस हिसाब से आप लोगों ने रहना है, ठीक है, इस हिसाब से आपने रहना है। तो प्रिकॉशंस रखिए, इम्यूनिटी बढ़ाइए, एक्सरसाइज कीजिए और अपना पढ़ाई कीजिए, ठीक है। मेंटली टफ तो होना पड़ेगा और इस, इस टाइम को यूज़ कीजिए अपनी पढ़ाई में, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कीजिए, क्योंकि आने वाले समय में जब वैक्सीनेशन हो जाएगा, अब वैक्सीनेशन स्टार्ट हो रहा है जैसे ना, तो वैक्सीनेशन के बाद में ऑब्वियसली बात है with in next three to four month सब कुछ ठीक हो जाएगा। और लास्ट में भी हमने देखा वैसे भी टाइम के साथ ये होना ही है।
थोड़े टाइम में अपने आप स्लो डाउन हो जाएगा, जैसे जैसे समय बीतेगा एक दो महीने बाद ये अपने आप स्लो डाउन होने लगेगा। तो आप लोग जो है वो पढ़ाई करते रहिए। अभी ब्लड सैंपल गया, रिपोर्ट दो दिन में। अच्छा प्रज्ञा जी आपका भी गया है क्या? और ये सीधे फेफड़ों पे वार कर रहा है, लंग्स पे वार कर रहा है, ये खतरनाक है ये वाली स्ट्रेन। चलिए फिर अभी के लिए इतना ही, अभी के लिए इतना ही, ठीक है। Thank you all, good night everyone, बहुत बहुत ध्यान रखिए अपना। जो हॉस्पिटल जा रहा है मिडिल क्लास वाला मर के वापस रहा, वही मैं कह रहा हूँ, हॉस्पिटल जाने की नौबत किसी के घर में किसी को ना आए, बस इसी के साथ आप लोग अपना और फैमिली का ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए good night everyone, thank you all, आज के लिए इतना ही।